तो 1989 के रियल इंसिडेंट पे बनी मूवी Mission Raniganj आज रिलीज हो चुकी है। दो movies आज मेजरली रिलीज हुई हैं, एक दोनों राजवीर देओल की और Akshay Kumar की Mission Raniganj. तो बात करेंगे मूवी रानीगंज की। वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो 1989 में वेस्ट बंगाल के रानीगंज एरिया में एक ऐसा हादसा हुआ जिसमें 65 यानी जिसमें पैंसठ कोल माइनर्स खदान में फंस के रह गए और कैसे श्री Jaswant Singh Gill यानी कि Akshay Kumar का जो करेक्टर निभा रहे हैं, कैसे उन्होंने उन 65 कोल माइनर्स को रेस्क्यू किया, इसके ऊपर ये मूवी बेस्ड है। एक दिल दहला देने वाली मूवी, एक ऐसी मूवी जो आपको इमोशंस में झंझोड़ के रख देगी। मैंने अपने ट्रेलर review में बताया था कि जब जब Akshay Kumar करेक्टर रोल करते हैं कुछ नया कुछ बेहतरीन ही लेके आते हैं। Akshay Kumar, Kumud Mishra और Ravi Kishan की बेहतरीन एक्टिंग के साथ एक बहुत ही बढ़िया मूवी निकल के सामने आई है। टीनू देसाई की बेहतरीन डायरेक्शन, जो कोल माइन के सीन है वो इतने दिल दहला देने वाले हैं कि आप उन माइनर्स का दर्द फील कर पाओगे। Very good, very well directed movie. Movie start होती है एक पंजाबी सॉन्ग से, एक वेडिंग सॉन्ग से। कुछ परिणीति और Akshay Kumar के सीन आते हैं जो थोड़े से ओवर the top है और जो नहीं भी होते तो चल जाता। और उसके बाद फिर जो Akshay Kumar एक हीरोइक रोल निभा रहे हैं मूवी में, ज़्यादा कहानी रिवील नहीं करूंगा, मतलब कि अमेजिंग। बस कुछ जो मुझे कमी लगी है मूवी में वो है मूवी के वीएफएक्स। वीएफएक्स मूवी के और बेटर हो सकते थे। एक सीन आता है जिसमें सारे वर्कर्स के ऊपर से पानी निकल जाता है और अगले ही सीन में वो वर्कर बिल्कुल सूखे जैसे कभी पानी था ही नहीं। तो एक वीएफएक्स है मूवी का जो मूवी को जो आपको देखते देखते थोड़ा सा ऑफ ट्रैक कर देगा, जो आपको मतलब कर देगा कि यार ये नहीं होना चाहिए था। Otherwise a very beautifully directed movie. आप पेन फील कर पाओगे उन माइन वर्कर्स का। इतने अच्छे कोल माइन के सीन्स लिए गए हैं, एक टाइम पे सफोकेशन फील होनी शुरू हो जाती है। मतलब कोल माइन वाला जो पार्ट है ना, that is beautifully directed. सिर्फ अगर वीएफएक्स वाला पार्ट थोड़ा सा अच्छा होता ना तो मेरे लिए ये मूवी फाइव स्टार होती। डिसेंट म्यूजिक और अल्टीमेट एक्टिंग Kumud Mishra और Ravi Kishan, जिनके सिर पे ये पूरी मूवी खड़ी है, और जो बाकी के सारे एक्टर्स हैं जो कोल माइन में फंसे हुए हैं, एक बेहतरीन एक्टिंग के साथ आपके वीकेंड को एंटरटेनिंग बना देगी। मैंने सुबह का शो देखा, इतना कुछ खास क्राउड नहीं था, पर मुझे लगता है जैसे जैसे रिव्यूज़ बाहर आएंगे वैसे वैसे मूवी में मूवी को क्राउड मिलना शुरू हो जाएगा। अब बहुत टाइम बाद Akshay Kumar एक अच्छी डिसेंट मूवी लेके आए हैं। कॉमेडी से हटके जब जब उन्होंने सीरियस रोल किए हैं मूवी अच्छी लगी है। तो overall for me it is a three and half star. एक परिणीति वाला हिस्सा अगर थोड़ा सा छोटा होता तो उसको अवॉइड किया जा सकता था, और एक वीएफएक्स मूवी के इसके अलावा बेहतरीन मूवी, बहुत अच्छी कहानी, वेल प्रेजेंटेड, वेल एक्सप्लेन्ड। कैसे आ, कोल इंडिया की उस टाइम पे करप्शन ने इनसे इस सब इंसिडेंट को एक्सीलेट किया, मतलब बहुत बेहतरीन तरीके से मूवी को नरेट किया गया है, बताया गया है। Excellent acting by Akshay Kumar, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं वो Jaswant Singh Gill, Gill जी के अवतार में।
A Sardar hero, a hero who is a hero otherwise as well. तो एक सरदार जी जिन्होंने 65 माइनर्स की जान बचाई अपनी सूझबूझ से, अपने दिमाग से। Great story, a must watch. Weekend पे फैमिली के साथ जाओ, फुल फैमिली एंटरटेनमेंट है, मज़ा आएगा आपको, जाओ जाके देख के आओ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना।